हाई दोस्तों असलाव लेकुम कैसे आप लो मेरा अम नबील है मेरा MacBook Pro M1 Pro 16 inches वाला 2021 वाला model जो है यह मेरा primary device है जिस पर हम video editing वगरा करते हैं और recently हमने add किया था MacBook Pro M2 Pro 16 inches वाला यूके latest offering है Apple की तरफ से यह आता था 2,40,000 का और यह है 2,50,000 का 10,000 रुपय आपल ने बढ़ाया लेकिन इसकी unboxing में हमने देखा कि इतना कुछ जो है difference नहीं है दोनों में लेकिन मैं बहुत time तक इसको use करके जो है comparison आपके रहे लाना चाहता था और अभी यह सही मौका है इस comparison का क्योंके इन दोनों के अंदर जो price difference है launch time पे price difference कितना था 10,000 रुपय का था लेकिन अभी जो price difference है यह 90,000 रुपीज का price difference है इन दोनों के बीच में in fact 90,000 से भी ज्यादा Macbook Pro M1 Pro है 2021 वाला यह आपको जो है अब 1,58,900 रुपीज में मिल रहा है including GST याने की GST क्लेम करेंगे तो और कम में मिल जाएगा और यह वही 2,50,000 रुपीज में मिल रहा है 8,000 रुपय अब होज HDFC और का offer मिलता है latest वाले के उपर तो दोनों के अंदर कितना difference है हमने इसको use किया video editing की सारी चीज़े इसके उपर की जो practical differences है जो actual differences है जो practical use के अंदर difference आया है उसको करेंगे हम compare और आप कैसे यह दोनों में से कोई अगर आपको laptop लेना है तो ले सकते है यह जो deals मैं बता रहा ह दे आपल की तो इसमें आपको कुछ भी जो है कुछ नीच नजर नहीं आएगी दोनों aluminum के बने वे है और exactly सारे port placement और सारी चीज़े जो है exactly उसी जगा पर रखी वी है keyboard trackpad इन सारी चीजों का experience है वो भी exactly same है कोई फरग नहीं है इनके अंदर ऐसा भी नहीं के एक में touch bar है ए 1200 तक जा सकती है और दोनों display का resolution exactly same है in fact दोनों displays ही exactly same है overall ये दोनों जो laptops है ये जो macbooks है ये exactly same है external hardware और display keyboard trackpad के हिसाप से पीकर, mic, camera सब चीज़ जो है exactly same है कहीं भी कोई improvement नहीं किया गया है एक चीज़ के अंदर improvement है वो है wireless technology जहां पर जो M1 Pro है उसके अंदर आपको Bluetooth 5.0 और Wi-Fi 6 मिलता है वहीं पर आपको M2 Pro के अंदर Wi-Fi 6E और Bluetooth 5.3 का support है तो ये इतना बड़ा कोई difference नहीं है जिसके लिए मैं 90 थाउजन रुपी एक्स्ट्रा पे करूँ यूगि Wi-Fi 6E बहुत अची चीज है लेकिन अभी Wi-Fi 6 भी काफी सही है और आप LAN port का इस्तमाल दोनों में ही कर सकते है और charging speeds के अगर बात करें तो वो भी exactly same है दोनों में 140W का charger आता है लेकिन M1 Pro के मुकाबले Apple के claim के हिसाब से M2 Pro जो है यह एक घंटा जादा बैटर लाइफ निकाल के देता है और एक घंटा जो है इन दोनों की इतनी अच्छी बैटर लाइफ होनी की वएसे यह बहुत ही insignificant चीज है हमको यह चीज कभी महसूस हुई नहीं तो आप difference है कहाँ पे exactly तो difference है इसके specifications के अंदर जहाँ पे एक मे में कैसा difference है अब आपको समझ में आएगा सबसे पहले चीज हम यहाँ पे compare करते है SSD speed तो यह गाइस Blackmagic का disc speed टेस्ट जो के इसकी SSD की read और write speed बताएगा यह है M2 Pro वाला Mac तो सबसे पहले इस पे हम start करके देखते है SSD की speed कितनी आती है तो write की speed आप देख सकते है तक्रीवन 35,000 MBPS है और read speed जो है यह 2900 MBPS के आसपास है एक बार और इसको रन करते है यह again 2900 और यह भी जो है उतनी ही दे रहा है आसपास around 3000 MBPS की अब यही चीज हम हमारे पुराने MacBook पे करके देखते है जो के M1 Pro के साथ आता है यहाँ पे जो write speed है वो अभी 2600 दिखा रहा है read speed जो है यह दि 300 के आसपास है तो आप यहाँ पे देख सेकते कि दोनों में कितना difference है यहाँ पे देख सेकते कि speed जो है इसके मुकाबले काफी कम है यह जो disk speed test हमने किया इसका practical D2DF में आपको क्या फरक पड़ेया क्योंकि जो M1 Pro है वो faster है M2 Pro है वो slower है इसका फरक पड़ेगा आपको जब M1 Pro के अंदर मिलेगी M2 Pro के मुकाबले 512 SSD वाला M2 Pro है इसकी speed Apple ने restrict कर दिया है ताके लोग और 20,000 रुपे देखे 1TB वाला version ले तो यह थोड़ी सी अजीब सी बात मुझे लगती है लेकिन एक disappointing चीज है जहाँ पे older model जो है better साबित हो रहा है इस पामले में नए SSD के साथ या नए technology के साथ इसने यहां पे कोई benefit नहीं दिया हमको अब यहां पे हम test करने वाले Final Cut Pro में exact same जो project है मैंने बना के रखा इसके अंदर भी 18 minutes का जो है वो एक पूरा वीडियो है उसमें क्या difference आता है दोनों में वो check करते है और दोनों के अंदर उसको editing के time पे भी आपको को battery health है वो बता देता हूं तो दोनों की जो battery health में फरक है मेरा M1 Pro है क्योंकि थोड़ा सा पुराना है तो 93% पे है इसकी battery health और M2 Pro जो है क्योंकि थोड़ा नया है 99% पे इसकी battery health है और दोनों देख सकते आप 70-70% पे है 19-20 का फरक तो होगा लें कितना percentage drop होती है battery यह हम चेक कर है दोनों equally good perform करते है अब दोनों के अंदर 18.4 minute की यह clip है 18 minutes 4 seconds की यहां पे देख सकते है यहां पे देख सकते है यहां पे दोनों को साथ में हम करेंगे export और देखेंगे कि कौन सी जो वीडियो है वो पहले render होती है कहां पे अब यह भी देख सकते है आपके 8.43 GB 8.43 GB estimated output size है exact same clip है कोई फर्क नहीं है दोनों में यहां पे दोनों के अंदर साथ में जो rendering है वो start करते हैं 3,2,1 go और यह जब render होई रहा है तो यहां पे मैं अपना phone भी रख देता हूं बीच में और उस पे stock watch शुरू कर देता हूं तो एक ही time पे शुरू यह stock watch और यहां पे मैं आपको rendering का progress है वो भी इसके जरीए से दिखा पाऊंगा कि कितना हुआ है अब यह 1% पे है नया वाला और पुराना वाला जो है वो 2% अलड़ी कर चुका है अब guys यहां पे 8 minute 40 seconds के आसपास हो गया है 94% पे है M1 pro और 87% पे है M2 pro तो यहां पे video render अगर आप करते हो video editor हो तब भी आपक के है यह 98% पे है यह 90% पे और बैटरी भी देखेंगे हम कितना फरक आता है जबकि इसकी बैटरी हल्थ कम है पुराने वाले की मेरे तो जादा ड्रॉप होनी चीए बैटरी तो यहां पे 100% हो गया है 9 minute 9 seconds के अंदर और यह अभी तक 92% पे तो अभी भी 8% का difference है अभी 93 पे है यहां पे हम battery percentage देखते हैं तो 2% ही बैटरी हमारी drop हुई है M1 Pro के उपर अब यहां पे देखते है के 18 minutes की video render करने में M2 Pro में कितनी battery drain होती है यहां देख सकते है 95 से सीधा जो है यह 100 कर दिया इसने और 9 minutes 30 seconds के अंदर और यहां पे battery drop हुई है 3% 67 पे तो Apple का जो claim है बैटरी पुराने वाले से नहे वाले में improved है वो मुझे actual practical use में नजर नहीं आया तो देख लिया गाइस दूद का दूद पानी का पानी आपके सामने है और यह long term पे मैं बता रहा हूं यह करके क्यों बता है मैंने आपको video rendering और इस सब यह पहले भी कर चुका हूं मैं मतलब black magic speed test तो आपके लिए M1 pro के लिए जाना ही सही है M2 pro के मुगाबले और पैसे बचाना ही समझदारी है ना battery life आपको जाधा मिल रही है M2 pro के अंदर ना आपको rendering speed जाधा मिल रही है M2 pro के अंदर और SSD की speed भी file transfer वगरा करने की डाइम पे भी M2 pro के अंदर आपको कम देखने भी लेगी आप pricing की बात करते हैं और कहां पर आप इसको purchase कर सकते है पचेस तो आप कहीं भी कर सकते है लेकिन जो प्राइज में बता रहा हूँ वह का पर मिलेगी वह मैं आपको बता दूगा M2 pro जो है यह तो रही लाग रुपय का है 2,49,900 और जो offers Apple के रहेंगे वह तो है उसका link भी देता हूँ 1,900 और यह brand new seal pack product का ही price है क्योंकि Apple store है पुराना second hand खुला हुआ यह product तो बेचेगा नहीं second चीज आप इसमें ले सकते हो 1TB वाला storage variant जो के again आपको जो 20,000 रुपय एक्स्ट्रा देने होते है जो आप नया लेते हो कोई भी upgraded SSD वाला यहाँ पे आपको सिर्फ जो है तक्रीमन 7,000 के आसपास देना पड़ेगा 1,65,300 रुपीज जो है इसका price है 1TB SSD आप देख सकते हो और यह जो model है आप इसका price Flipkart Amazon कहीं भी compare करते हो जहाँ पे least रहेगा वहाँ से लेना और यहाँ पे इसका SKU model number होता है वो भी लिखा होता है देख सकते है आप यहाँ पे तो इससे भी आप compare कर सकते है आपको पता चल जागा क्योंके कही बार Flipkart Amazon या कोई website पे आप confused भी हो M2 Max आता है तो आपको बहुत जादा power और बहुत जादा powerful GPU 32 core का GPU और 1TB की SSD मिलती है साथ ही 32GB RAM भी इसके अंदर आपको देखने मिलेगा जो के double RAM है when compared to MacBook Pro M1 Pro और M2 Pro और इसका भी आप SKU number या model number देख सकते है website पे और आप compare करके ले सकते और इसका price है 2,29,900 रुपीज जो क यह full-on वाली M1 Max ले लो इसमें आपको बहुत ज़्यादा फायदा अगर 20,000 बज भी जाएंगे SSD भी ज़्यादा मिल जाएगी RAM डबल मिल जाएगा और chipset भी ज्यादा powerful मिलेगा लेकिन अगर आपको उतनी जरूरत नहीं है जैसे मैंने आपको बताया M1 Pro वाला base version 512GB वाला date of purchase जब से आप activate करेंगे तब से और brand new seal pack product मिलेगा with GST bill in your name और guys एक बात में भूलना भूल गया इसलिए यह clip जो है मैं यहाँ पर आड कर रहा हो इस वीडियो के अंदर कि आपको अगर offline में purchase करने में online purchase करने में कुछ लोगों को हिच की चार्ड होती है वैसे हिच की चार् लेकिन अगर आपको विजिट करना है store को cash लेगे जाना है काड से payment करना किसी भी तरीके से करना है store विजिट करके भी आप यह purchase को make कर सकते है महाराष्ट्रा में है इनका store दो जगा पे description में उसका address दिया हुआ है वहाँ पे जाके भी आप इनको checkout कर सकते है यह products को और purchase आप आप क्लिक करके इनको purchase कर सकते है उमिकिता दोस्तों आपको जो पसना होगा पसना इस वीडियो को like and share जरू कीजिए और मेरे चैनल को subscribe जरू कीजिए good bye